हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxpro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड Taxation के। आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं जो बिल्कुल ही नई नोटिफिकेशन आई है, notification number 26 by 2022 48 GST council meeting के बाद में, जहां पे सीजीएसटी रूल्स के अंदर बहुत बड़े बड़े चेंजेस किए गए हैं। उसमें से one of the important changes है वो आने वाला है GST Registration के अंदर। सो अगर आप जीएसटी में रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं, अगर आप एक टैक्स कंसल्टेंट हैं, आज की वीडियो आपके लिए होने वाली है बहुत इंपॉर्टेंट। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा और समझिएगा क्या क्या चेंजेस जो है वो आने वाले हैं GST रूल्स के अंदर, सीजीएसटी रूल्स के अंदर, और किस तरीके से आपको वो समझना बहुत ज्यादा जरूरी है। गई सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप सभी को क्रिसमस की और नए साल की ढेरों शुभकामनाएं। इस नए साल के अवसर पर हम आपको दे रहे हैं एक स्पेशल ऑफर। अगर आप GST, इनकम टैक्स, TDS सीखना चाहते हैं practical मैनर में, सो हमारा एक कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है 200 आवर का, जहां पर हम GST, ITR and TDS filing competitions के साथ में, एक्सेल में वर्किंग के साथ में बहुत ही डिटेल के अंदर सीखते हैं, समझते हैं। नाउ इस कोर्स की फीस 3500 होती है, तो कोर्स की फीस अभी 3500 है। तो सर ऑफर में क्या मिलने वाला है? न्यू ईयर ऑफर चल रहा है, 1 जनवरी तक रहेगा, 1 जनवरी को एक्सपायर हो जाएगा। ऑफर में आपको एक्सेल वाला कोर्स, जिसकी फीस 1000 रुपीज है, एक्सेल वाला कोर्स मैं आपको दिखा देता हूं। आप हमारी वेबसाइट पे जाएंगे, नीचे मैं लिंक दे दूंगा, वहां से आप चेक कर लीजिएगा। एक्सेल वाला कोर्स 1000 रुपी का बिल्कुल ही फ्री में मिलेगा आप अगर बाय करते हैं टैक्स कॉम्बो वाला कोर्स। चलिए सर चलते हैं नोटिफिकेशन नंबर 26 बाय 2022। पूरी नोटिफिकेशन आज के सेशन में डिस्कस नहीं करेंगे, उसके लिए मैं एक सेपरेट सेशन बनाऊंगा। आज के सेशन में जो GST Registration से रिलेटेड पॉइंट है वो यहां से डिस्कस करते हैं। अभी रिसेंटली आई है 26 दिसंबर को, और आपको ध्यान होगा सेवनटीन्थ को, सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर को हमारी 48 काउंसिल की मीटिंग हुई थी, तो उसी के रिस्पेक्ट में ये चेंजेस आए हैं सीजीएसटी रूल्स के अंदर। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये इफेक्ट में कब से आएगा? Save as otherwise provided in these rule, they shall uh, come into force on the date of their publication in the official gazette में जब ये पब्लिश हो जाएगा उस डेट से ये जो है ऑफिशियली रूल जो है एप्लीकेबल भी हो जाएंगे। चलिए सर समझते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट चेंजेस आने वाले हैं आपके सीजीएसटी रूल्स के अंदर। अगर आपको ऊपर ऊपर से समझाऊं ना इसके अंदर जाने से पहले, तो दो तीन इंपॉर्टेंट चेंजेस हैं जो यहां पर रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के अंदर आने वाले हैं। पहला चेंज तो ये है कि अब आपको जो है वेरीफाई जो आप करते हो, मैं आपको practical दिखा देता हूं कहां कहां चेंजेस आने वाले हैं। अभी आए नहीं है बट बहुत जल्दी आ जाएंगे आपके रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में। जब आप रजिस्टर करते हैं तो इस तरीके का आपके पास स्क्रीन आती है, जो पार्ट ए होता है, जिसके बाद आपका टीआरएन नंबर जनरेट होता है, ये पार्ट ए है। यहां पर आप अपना सेलेक्ट करते हैं कि आप टैक्स पेयर हैं, स्टेट सेलेक्ट करते हैं, उसके बाद में डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करते हैं, लीगल नेम ऑफ बिजनेस और पैन नंबर यहां पर डालते हैं। उसके बाद में आप ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर यहां पर एंटर करते हैं। अब ध्यान से देखिएगा पॉइंट को, ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर अब आपके यहां पर नहीं आएंगे। इस जो नोटिफिकेशन आई है, जो रूल्स के अंदर चेंज आया है उसके बाद में आपको बस ये डालना है कैप्चा कोड डालना है और आगे कंटिन्यू करना है। तो सर फिर वेरीफाई कैसे होगा ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर? वो वेरीफाई होगा आपके पैन के डेटाबेस से। क्या बात कर रहे हो सर? जो ये पैन नंबर आपने डाला ना, पैन नंबर वैलिडेट होगा पहले तो इनकम टैक्स वेबसाइट से कि जो पैन नंबर है ये लीगल नेम है, ये करेक्ट है या नहीं है, ये लीगल नेम आपका पैन कार्ड पैन नंबर से मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। इसके साथ साथ आपके पैन के अंदर जब आप जाएंगे तो यहां पे देखिए आपका, ये मैंने इनकम टैक्स में लॉगिन किया हुआ है, तो यहां पे आप देखेंगे तो आपका मोबाइल नंबर भी मिल जाएगा और आपकी ईमेल आईडी भी मिल जाएगी। तो अब जो आपके ओटीपी जाएंगे ना, वो यहां पर आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर नहीं डालना, जो आपके पैन के अंदर लिंक है आपका पैन डेटाबेस में, इनकम टैक्स के डेटाबेस में जो लिंक है आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, उसके ऊपर जाएगा ओटीपी। सर इससे होगा क्या? इससे एक ऑथेंटिसिटी बनेगी कि भाई जो फेक रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं उन पर थोड़ा सा कंट्रोल होगा, उसी के लिए ये वाला पॉइंट यहां पे किया गया है। तो वो जाएगा एंड वहां पर ओटीपी आएगा। इसका मतलब यहां पे आप का डालने के लिए नहीं आएगा, आपका जो ईमेल आईडी लिंक है पैन कार्ड से और आपका जो मोबाइल नंबर लिंक है पैन डेटाबेस से, वहां पर ओटीपी जाएगा एंड उस ओटीपी के थ्रू आपको यहां पर वेरिफिकेशन करनी है। अब एक यहां पर छोटा सा इशू और आ सकता है जो कि मैं पहले ही प्रैक्टिकल चैलेंज आपके साथ डिस्कस कर लेता हूं। इशू ये आ सकता है कि भाई पैन कार्ड के अंदर इनकम टैक्स डेटाबेस में 90% क्लाइंट जो है वो किसी टैक्स प्रोफेशनल की मदद लेते हैं, उसकी हेल्प से अपनी जीएसटी ITR जो है फाइल करवाते हैं। अब वहां पर जो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर होता है मोस्ट ऑफ द केसेस में उस टैक्स कंसल्टेंट का ही होता है, उस टैक्स प्रोफेशनल का ही होता है। सो, अगर आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं और ITR किसी और पर्सन ने फाइल की है तो हो सकता है यहां पर जो ईमेल आईडी है वो किसी और की हो और मोबाइल नंबर किसी और का हो। तो एक बार मेक श्योर कर लीजिएगा ओटीपी भेजने से पहले इनकम टैक्स में लॉगिन कर लीजिए और इनकम टैक्स में लॉगिन करने के बाद में यहाँ पे चेक कर लीजिए कि मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी क्या है, क्योंकि उसी के ऊपर ओटीपी जाएगा एंड वही आपको वेरीफाई करना है एंड उसके बाद में आपका टीआरएन नंबर जनरेट होगा। ठीक है, तो ये छोटा सा प्रोसेस है जो कि चेंज होने वाला है। इसके अलावा एक प्रोसेस और छोटा सा चेंज होने वाला है जो कि है physical verification of GST registration. देखिए जीएसटी के बाद में ना एक, चाहे उसको आप अच्छा पॉइंट बोल लीजिए, कहीं ना कहीं आज की डेट में वो ड्रॉबैक हो गया है डिपार्टमेंट के लिए कि ऑनलाइन ही पूरा काम हो जाता है और कोई फिजिकल वेरिफिकेशन की जरूरत नहीं होती है। तो गवर्नमेंट अब धीरे धीरे, गवर्नमेंट ये नहीं बोल रही कि सारे केसेस में फिजिकल वेरिफिकेशन होगा, एक रिस्क असेसमेंट होगा टैक्स पेयर का, और रिस्क रिस्क असेसमेंट के बाद में अगर ये आइडेंटिफाई होता है कि ये वाला पेन, ये वाला जीएसटी नंबर जो है इसका हमको फिजिकल वेरिफिकेशन करना है, तो हो सकता है आपका भी फिजिकल वेरिफिकेशन हो, उसके बाद में आपको जीएसटी नंबर दिया जाए। तो ये जो पॉइंट्स हैं सारे हमने डिस्कस किए, यही यहां पर हमको टेक्निकल लैंग्वेज में दिए हुए हैं। समझते हैं एक बार एक एक करके कि क्या क्या चेंजेस आए हैं सीजीएसटी रूल्स 2017 के अंदर। चलिए सर, और इसके साथ में मैंने यहाँ पे ये भी खोला हुआ है, ये हमारे रूल्स है, सीजीएसटी रूल्स हमने यहाँ पे ओपन किए हुए हैं। तो आपको साथ के साथ रूल नंबर 8 जो होता है वो हमारा application for registration, rule number 8 में एप्लीकेशन जाती है, 9 में डिपार्टमेंट उसको वेरीफाई करता है। दोनों में ही थोड़े थोड़े चेंजेस एक बार समझ लेते हैं। तो in the central goods and service act 2017 rule number 8 के अंदर चेंज आया है, यानी जब एप्लीकेशन डालता है टैक्स पेयर उसमें क्या क्या चेंज आया है। In sub rule number 1 the word and letter mobile number and email address shall be omitted. मतलब क्या हुआ सर इसका? सब रूल नंबर 1 देखिए ध्यान से, इसको जूम इन करता हूं थोड़ा सा सो that आपको इजीली दिख पाए क्या लिखा हुआ है। ये हमारा रूल नंबर 8 है, इसका सब रूल नंबर ये 1 ये है। इसमें से बोल रहा है कि ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर को ओमिट कर दिया जाएगा। अब ईमेल आईडी मोबाइल नंबर कहां लिखा हुआ है इसको जरा ध्यान से पढ़ते हैं। Every person other than a non resident taxable person, a person required to deduct tax act under section 51, a person required to collect TCS under section 52 and a person supplying OIDAR वाली सर्विसेज आउटसाइड इंडिया। उसके बाद में who is liable to register under subsection 1 of section number 25 and every person seeking registration under subsection 3 of section number 25, ठीक है, shall before applying for registration declare his registration apply करने से पहले आप कुछ इंफॉर्मेशन डिक्लेयर करोगे। अभी भी अभी मैंने आपको बताया पार्ट ए जिसको बोला जाता है, जहां पे आप अपना पैन नंबर देते हो, अपना नेम देते हो, वहां पर declare his PAN PAN permanent account number, वो तो सबको पता है, वो स्टार्टिंग से जीएसटी में पैन नंबर आपको देना पड़ता है, पार्ट ए के अंदर ही देना पड़ता है, वहां कोई चेंज नहीं है। Mobile number and email address, mobile number and email address आपको देना होगा। तो ये मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस यहां से ओमिट कर दिया, ओमिट कर दिया। इसका मतलब क्या हुआ sir? In part A of form GST REG 01, जो कि GST Registration का फॉर्म होता है, उसका पार्ट ए ही मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले दिखाया था, उसमें से मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस को ओमिट करने की बात की जा रही है। तो जो पॉइंट मैंने आपको समझाया था कि यहां से मोबाइल ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर, ये दोनों पॉइंट यहां से ओमिट हो जाएंगे। तो क्या सर ये वेरीफाई नहीं करना? वेरीफाई करना है, अभी रुको, फर्दर अपडेट पढ़ लो एक बार, जो मैंने आपको बताया वही चीज है, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ में आ गई, जो ये अपडेट यहां पे दी है कि आपका मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस ओमिट किया गया, इसका क्या रीजन है। दूसरा देखो, in sub rule 2 in clause A, sub rule 2 clause A के अंदर, this is sub rule 2 and this is our clause number A. After the word direct tax, the word and shall also be verified through separate one time password sent to mobile number and email address linked to the permanent account number. यानी ये जो पॉइंट है ना, इसको ध्यान से पढ़ो, जो सबसेक्शन सब क्लॉज 2 है, सब रूल सॉरी सेक्शन नहीं है ये, sub rule 2 clause number A जो है, the permanent account number shall be validated online by the common portal from the database maintain by the CBDT. तो ये तो स्टार्टिंग से ही होता आ रहा है, आप अपना पैन नंबर डालते हो जो कि सीबीडीटी के डेटाबेस से वेरीफाई होता है कि आपका लीगल नेम मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। इसके साथ साथ अब आपको ओटीपी भी वेरीफाई करना पड़ेगा। इसके आगे ही लाइन ऐड कर दी गई है कि आपको अपना ईमेल का ओटीपी और अपना जो आपका मोबाइल का ओटीपी है, वो भी कौन सा मोबाइल और ईमेल जो आपके इनकम टैक्स पोर्टल पे लिंक हो रखा है, वो वाला आपको वेरीफाई यहां पर करना पड़ेगा। ठीक है, तो ये पॉइंट यहां पे चेंज हुआ है, तो ध्यान रखिएगा अगर आप एक टैक्स प्रोफेशनल है, ये चेंजेस आपको बहुत जल्दी देखने के लिए मिल सकते हैं जीएसटी पोर्टल के ऊपर, क्योंकि सीजीएसटी रूल्स के अंदर ये चीज मेंशन कर दी गई है और बहुत जल्दी इफेक्ट में भी ये चीज आ जाएगी। सेकेंड है in sub rule two clause B and C shall be omitted. अब क्लॉज बी एंड सी क्या है? क्लॉज बी और सी के अंदर ही आप ये जो ईमेल को वेरीफाई करते हो, यहां से आप ईमेल डालते हो और मोबाइल डालते हो, इस पर एक ओटीपी जाता है, तो उस ओटीपी को आप वेरीफाई करते हो। तो ये चीज कहां लिखी हुई है सर? सारी चीजें हमारे रूल्स के अंदर लिखी हुई है। ये देखिए, ये देखिए, The mobile number declared under sub rule 1 shall be verified through one time password and the email ID uh, declared under sub rule 1 shall be verified through one time password. तो ये दोनों चीजें ओमिट कर दी गई है। अब ओमिट करने का रीजन क्या है? ये चीजें लिंक कर दी गई आपके इनकम टैक्स का डेटाबेस जो होता है, इनकम टैक्स में जो आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर है उससे लिंक कर दिया गया, तो इसकी कोई जरूरत नहीं है, इसको यहां से ओमिट कर दिया गया। ठीक है, उसके बाद में अब ध्यान से पढ़िए, सब रूल 4ए को सब्स्टिट्यूट किया गया है। सब रूल 4ए को किस तरीके से सब्स्टिट्यूट किया गया उसको जरा ध्यान से पढ़ेंगे। एवरी एप्लीकेंट, यहां से पढ़िए, every applicant made under sub rule 4 by a person other than the person notified under section number 6D of section 25 who has opted for Aadhaar authentication of Aadhaar number and is identified on the common portal based on data analysis data analysis and risk parameter. तो यहां पे एक नई चीज हमारी ऐड कर दी गई based on data analytics and risk parameter. Now what are those data analytics and risk parameters, मुझे नहीं पता सर, इसके ऊपर कोई क्लैरिटी नहीं है कि क्या डेटा एनालिसिस होगा, क्या रिस्क पैरामीटर्स होंगे। Shall be followed by biometric based Aadhaar authentication and taking photograph of the applicant where the applicant is an individual or of such individuals in relation to application as notified under subsection 6C of section number 25 where the application applicant is not individual, along with the verification of the original copy of uh, document uploaded with the application in form GST REC 01 at one of the facilitating center notified by the commissioner for the purpose of this subrule, and the application shall deem to be completed only after completion of process laid down under this subrule. यानी आ, कुछ टैक्स पेयर के लिए जहां पर आपने ऑप्ट किया है, who has opted for Aadhaar authentication, आपने आधार ऑथेंटिकेशन ऑप्ट किया है and identify on the common portal based और पोर्टल ने आइडेंटिफाई किया है आपको data analysis and risk parameter के बेसिस पर, तो उस सिचुएशन में आपका आधार ऑथेंटिकेशन होगा। नाउ आधार ऑथेंटिकेशन के लिए आ, आपको क्या करना है, फैसिलिटेटिंग सेंटर्स, अभी तक तो कोई फैसिलिटेटिंग सेंटर नहीं है, बट सुनने में यह आया है कि Gujarat will be the one of the state जहां पर यह पायलट प्रोजेक्ट के रूप में आएगा एंड वहां पर फैसिलिटेटिंग सेंटर्स आएंगे और वहां पर जाकर के आपको ये चीज वेरीफाई करवानी पड़ेगी सारी डॉक्यूमेंटेशन को। सो, देखते हैं जो गुजरात में कब तक आता है ये। सो, ये पॉइंट यहां पर ऐड किया गया। उसके बाद after sub rule four A the following sub rule shall be inserted. ये नया सब रूल है फोर बी, बिल्कुल न्यू सब रूल है, रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड, इसको ध्यान से समझिएगा। The central government may on the recommendation of council by notification specify the state और union territory wherein the provision of sub rule four A shall not apply. So इस वाले सब रूल फोर बी का यूज करते हुए एक नई नोटिफिकेशन 27/2022 डेटेड 26 दिसंबर को इशू कर दी गई है। और ये वाला जो पायलट प्रोजेक्ट मैंने आपको बताया था वो गुजरात के लिए एप्लीकेबल कर दिया गया है। तो ये वाला जो रूल है, rule 4A of rule 8 of the said rule shall not apply to all state and union territory except the state of Gujarat. यानी गुजरात में अभी ये पायलट प्रोजेक्ट के रूप में काम करेगा, जहां पे सिस्टम रिस्क बेस्ड पैरामीटर्स पे पैन को आइडेंटिफाई करेगा एंड then उनके फिजिकल वेरिफिकेशन होगा और उसके बाद में GST number आपको प्रोवाइड किया जाएगा। तो अभी ये और जो फैसिलिटेटिंग सेंटर की बात की जा रही है, तो Gujarat will be the first state जहां पे ये पायलट प्रोजेक्ट के रूप में आएगा। इसके लिए नोटिफिकेशन भी आ चुकी है। In sub rule 5 the word after the bracket sub rule 4 the word in bracket and figure 4A जो है वहां पर इंसर्ट कर दिया जाएगा। ये तो बात हुई रजिस्ट्रेशन के अंदर जो चेंजेस आने वाले हैं, जो कि मैंने आपको प्रैक्टिकली भी समझा दिए। कुछ चेंजेस आने वाले हैं रूल नंबर 9 के अंदर। रूल नंबर 9 क्या होता है? डिपार्टमेंट जब आपकी एप्लीकेशन को वेरीफाई करता है, verification of application and approval जो दिया जाता है वो rule number 9 of CGST rule 2017 के अंदर दिया जाता है। सर इसके अंदर क्या क्या चेंजेस आए हैं एक बार समझ लेते हैं। इन सब रूल वन, सब रूल 9 के सब रूल 1 के अंदर in the proviso after clause A in the sub rule 1, sub rule 1 ये है और इसका जो प्रोविजो है, इसका प्रोविजो ये है और क्लॉज ए ये रहा। The following clause shall be inserted. क्या क्लॉज इंसर्ट किया गया? डबल ए क्लॉज एक इंसर्ट किया गया है, यानी क्लॉज ए के बाद डबल ए एक क्लॉज नया यहां पर इंसर्ट किया गया, जहां पर बोला गया है a person who has undergone authentication of Aadhaar number as specified in rule number 4A of rule number 8 is identified on the common portal based on the data and risk parameter for carrying out physical verification of place of business. तो इसके अंदर बोला क्या है प्रोविजन के अंदर? प्रोविजन के अंदर बोला है the application shall be forwarded to the proper officer who examine the application. तो ये वाला जो केस है, यानी अगर सिस्टम ने आपको रिस्क पैरामीटर्स के अंदर फॉल आप करते हो तो आपका फिजिकल वेरिफिकेशन मैंडेटरी है। जब आपका फिजिकल वेरिफिकेशन होगा तब आपको GST number दिया जाएगा और इसके लिए जो टाइम लिमिट्स है वो within 30 days of submission of application after after physical verification. जब आपका फिजिकल वेरिफिकेशन हो जाएगा उसके 30 डेज के अंदर अंदर आपको रजिस्ट्रेशन जो है वो ग्रांट किया जाएगा। तो ये यहां पर डाला गया एक पॉइंट। उसके बाद में in sub rule 2 in the provision after clause the following clause shall be inserted. A person who has undergo the Aadhaar authentication is identified as common portal based on the risk parameters for carrying out physical activity. तो ये यहाँ पर सब रूल 2 के अंदर, सब रूल 2 के अंदर प्रोविजो के अंदर और यहाँ पर क्लॉज ए में ये चीज ऐड की गई है, दोनों जगह सेम बात है। सब रूल 2 के अंदर बेसिकली क्या होता है, आपको जो नोटिस आता है, सो कॉज नोटिस आपने देखा होगा, बहुत सारे सो कॉज नोटिस रजिस्ट्रेशन में फेस करने के लिए हमको मिलते हैं। तो वो जो नोटिसेज आते हैं वो sub rule 2 of rule number 9 of CGST rule 2017 के अंडर इशू किए जाते हैं आरईजी जीरो फॉर्म के अंदर।
तो आपको जो अप्रूवल मिलती है वो सब रूल वन के अंदर मिलती है अगर अप्रूव हो जाता है, और अगर कोई डेफिसिट आपकी एप्लीकेशन में कोई डेफिशिएंसी रहती है तो शो कॉज नोटिस आपको sub rule two of rule number nine of CGST rule 2017 के अंदर इशू किया जाता है in the form of R E G zero three. तो उसकी टाइम लिमिट भी सेवन डेज की होती है, और लेकिन सेवन डेज के साथ साथ यहां पर एक क्लॉज वो वाला ऐड कर दिया गया कि अगर सिस्टम ने आपको उन रिस्क पैरामीटर्स के अंदर फॉल करवाया है तो आपका फिजिकल वेरिफिकेशन होगा, और उस सिचुएशन में शो कॉज नोटिस इशू करने की टाइम लिमिट है वो सेवन डे, सेवन वर्किंग डेज से टेन वर्किंग डेज और थर्टी, थर्टी डेज जो है यहां पर होगा, थर्टी डेज या देखिए not later than thirty days from the date of submission of the application. तो थर्टी डेज की टाइम लिमिट यहां पर कर दी गई है शो कॉज नोटिस इशू करने के लिए। सो मेन पॉइंट जो रजिस्ट्रेशन में, इसके अलावा भी काफी सारे चेंजेस आए हैं जो जिसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो आपके लिए बनाऊंगा कि 48 काउंसिल मीटिंग के बाद में क्या-क्या चेंजेस आए हैं, बट gst registration में ये सारे इंपॉर्टेंट चेंजेस हुए हैं। इन सभी चीजों का ध्यान रखिएगा, बहुत जल्दी आपको पोर्टल पे देखने के लिए भी मिल जाएंगे। आशा करता हूं गाइस आपको समझ में आया होगा किस तरीके से चेंज होने वाला है gst registration का ये प्रोसेस।